ब्राह्मण शैव्या और रोहित के जाने के थोड़ी देर बाद ही विश्वामित्र उपस्थित हुए। उस समय हरिश्चंद्र सोच रहे थे कि भगवान क्या लीला है। वायु, सूर्य, चंद्रमा और दूसरे लोग जिसे देख नहीं सकते थे, वही शैव्या आज दूसरे की कृतदासी हो गई है। जिस रोहित के संबंध में ऐसी धारणा थी कि वह कभी सम्राट होगा, वही आज भूखों मर रहा है, दूसरों के द्वार मारा जा रहा है। परंतु क्या किया जाए, इसमें ही मेरा कल्याण होगा, इसी में सबका मंगल होगा। वे सोच ही रहे थे कि विश्वामित्र ने अपनी दक्षिणा का तकाजा किया। हरिश्चंद्र ने जो कुछ उनके पास था विश्वामित्र के सामने रख दिया। विश्वामित्र ने पूछा, राजन, यह धन तुम्हें कैसे प्राप्त हुआ? तुम दान तो ले नहीं सकते, क्षत्रिय हो, किससे मांग सकते हो? फिर इतनी संपत्ति तुम्हें कहाँ से प्राप्त हुई? हरिश्चंद्र ने कहा, महाराज, ये जानकर आप क्या करेंगे? उन बातों को भूल जाने दीजिए, उनके स्मरण से हृदय विह्वल हो जाता है। विश्वामित्र ने कहा, बिना जाने मैं ले ही नहीं सकता। न्यायोपार्जित द्रव्य ही दक्षिणा के काम में आ सकता है, मैं अन्यायोपार्जित द्रव्य कदापि ग्रहण नहीं करूंगा। हरिश्चंद्र ने सारी बातें कही। विश्वामित्र ने कहा, राजन, यह धन तो बहुत ही थोड़ा है, इतने से मेरी दक्षिणा पूरी नहीं होती, शीघ्र ही और दक्षिणा ले आई है। हरिश्चंद्र ने कहा, भगवान, अभी मैंने अपनी पत्नी और बालक को बेचा है, कुछ समय और प्रतीक्षा कीजिए, मैं आपकी दक्षिणा पूरी कर दूंगा। मुनिंद्र, आप क्रोध न करें, मुझे जितना प्राप्त हो सकेगा वह सब मैं आपको दे दूंगा। मैं चांडाल की भी दासता कर सकता हूँ, परंतु सत्य से विचलित नहीं हो सकता। विश्वामित्र ने कहा, अब थोड़ा सा दिन बाकी है, सूर्यास्त के पहले ही इसका प्रबंध करना होगा। यदि समय से मेरी दक्षिणा नहीं मिल गई तो मैं तुम्हें सत्य से च्युत कर दूंगा। विश्वामित्र ये कहते हुए दूसरी ओर चले गए। हरिश्चंद्र धैर्य के साथ कहने लगे, भाई, जब तक सूर्य है तभी तक मुझे कोई खरीद ले, मैं सब प्रकार से उसकी सेवा करूंगा। वे यही घोषणा करते हुए आगे बढ़ ही रहे थे कि धर्म ने चांडाल का वेश धारण करके आगमन किया। उसने हरिश्चंद्र से कहा, मुझे दास की आवश्यकता है, मैं तुम्हें खरीदूंगा, तुम अपना दाम बताओ। उसकी भीषण आकृति देखकर हरिश्चंद्र सशंक हो गए। उन्होंने कहा, भाई तुम कौन हो? चांडाल ने कहा, मैं प्रवीर नाम का चांडाल हूँ, मेरा काम है मुर्दों का कफन लेना और जलादि करना। हरिश्चंद्र की आत्मा कांप उठी। वे सहसा <clears throat> यह निर्णय नहीं कर सके कि चांडाल के हाथों बिक जाना ठीक है या नहीं। एक और यदि सूर्यास्त के पहले बिक नहीं जाते, दक्षिणा नहीं दे देते तो सत्य से च्युत हो जाने का भय है, और दूसरी ओर यदि बिक जाते हैं तो चांडाल की सेवा करनी पड़ती है। आत्मा के विरुद्ध, धर्म के विरुद्ध चांडाल की सेवा करने से मेरी क्या गति होगी? इस विचार में वे पड़ गए। इसी समय क्रोध से लाल लाल आंखें किए हुए विश्वामित्र आते दिख पड़े। विश्वामित्र को देखते ही हरिश्चंद्र उनके चरणों पर गिर पड़े। विश्वामित्र ने कहा, जब तुम्हारे पास पर्याप्त मूल्य देने के लिए चांडाल तैयार है, तब बिकने में आनाकानी क्यों कर रहे हो? क्या तुम मुझे दक्षिणा देना नहीं चाहते? हरिश्चंद्र ने हाथ जोड़कर कहा, भगवान, मैं पवित्र सूर्यवंश में पैदा हुआ हूँ।
अब तक मैंने जानबूझकर वर्णाश्रम धर्म के विरुद्ध कोई आचरण नहीं किया है। चांडाल की दास्ता करने को हृदय सहसा तैयार नहीं होता, परंतु आप इसी में प्रसन्न हैं और आप ऐसी ही आज्ञा देते हैं तो बिकने की तो बात ही क्या। मैं चांडाल के चरणों पर अपना बलिदान भी कर सकता हूँ। विश्वामित्र ने इशारा किया और चांडाल ने करोड़ों मोहरे देकर हरिश्चंद्र को खरीद लिया। विश्वामित्र ने अपनी दक्षिणा ले ली और चांडाल हरिश्चंद्र को लेकर अपने स्मशान पर गया। कहा जाता है कि हीरा जितना ही खराद पर चढ़ाया जाता है, उतना ही अधिक वह आबदार होता है। विपत्ति ही संपत्ति की जननी है, परीक्षा ही महत्व को प्रकट करती है। जिसके जीवन में कठिनाइयां नहीं आती, वह आत्मशक्ति की परीक्षा ही कब कर सकता है। भगवान जब देखते हैं कि कोई बुरे समय में भी अपने धर्म पर आरूढ़ है, तब प्रसन्न होकर उसे अपनी गोद में उठा लेते हैं। परीक्षा की भी सीमा होती है और उसकी सीमा पर ही सफलता का निवास है। हरिश्चंद्र की अब थोड़ी सी ही परीक्षा बाकी है। धैर्य के साथ उनके सत्य प्रेम को देखते हुए उनकी सफलता की ओर बढ़े। हरिश्चंद्र चांडाल के यहाँ चार दिन तक तो हाथ पैर बांधकर एक बंद कोठरी में रखे गए। उन्हें भूख प्यास की तो याद ही नहीं थी और चांडाल के घर खाना पड़ेगा, इसकी उनके मन में संभावना भी नहीं थी। पांचवें दिन उन्हें बंधन से निकालकर शमशान पर लाया गया। चांडाल ने उन्हें बहुत डांट डपट कर उनकी ताड़ना करके बतलाया, तुम शमशान पर रहो और जो यहाँ मुर्दा जलाने आवे उसे कफन ले लिया करो। हरिश्चंद्र रात दिन बड़ी सावधानी के साथ अपना काम करने लगे। शमशान पर अनेकों प्रकार के लोग अपने संबंधियों को जलाने आते। हरिश्चंद्र सबसे शमशान का, का कर लेते और लोगों को रोते पीटते मरते जलते देखते। उन्हें सांसारिक जीवन से विराग हो गया। उन्होंने शमशान पर रहकर देखा और खूब देखा कि इस जीवन का अंत, इस शरीर का अंत यही है। एक न एक दिन इस घाट पर सबको आना ही पड़ेगा। तब अच्छा ही है मैं पहले से ही यहाँ आ गया। जिस शरीर सुख के लिए राज्य की, स्त्री की, पुत्र की और धन की आवश्यकता थी, उस शरीर की जब यही गति होती है तब उसके लिए धर्म से विचलित होना व्यर्थ है। भगवान ने मेरी रक्षा की, संसार के मोह से मुझे बचा लिया। ये सोचकर हरिश्चंद्र के मन में शांति का संचार हुआ। वे प्रसन्नता के साथ भगवान का स्मरण करते हुए उनकी इच्छा से उपस्थित अपने कर्तव्य का पालन करने लगे। एक दिन की बात है, आधी रात के लगभग एक स्त्री को पकड़कर बहुत से लोग ले आए और वह चांडाल भी उसके साथ था। लोगों ने हरिश्चंद्र से कहा, तुम अभी इस स्त्री को मार डालो। हरिश्चंद्र ने कहा, मैं स्त्री पर शस्त्र नहीं चला सकता। मैं बिक गया हूँ, ये सत्य है, परंतु मैं अपना काम कर रहा हूँ।
मेरा काम स्त्री को मारना नहीं है। चांडाल ने डांटते हुए कहा, तुम्हारा काम कुछ नहीं है, जो काम मैं बताऊं वही तुम्हारा काम है। तुम बिक गए हो चांडाल के हाथों और बात करते हो देवताओं की, तुम्हें सेवक धर्म का पता नहीं। उसने बलात् हरिश्चंद्र के हाथों में खंजर दे दिया और वे सब वहां से हट गए। उस स्त्री ने हरिश्चंद्र से कहा, भाई मैं बड़ी विपत्ति में फंसी हूँ। मेरा एक नन्हा सा लड़का था, वह आज जिनके यहाँ मैं रहती हूँ उनका कुश लाने के लिए जंगल में गया था और वहीं सांप के काटने से मर गया। दिन में तो मुझे उसके पास जाने की आज्ञा ही नहीं मिली। आधी रात को जब मैं उसके पास गई और रोने लगी तब लोगों ने मुझे पकड़ लिया और कहने लगे कि तू राक्षसी है तथा इस मुर्दे को खाने के लिए इस समय यहाँ आई है। मैं बहुत रोई, बहुत गिड़गिड़ाई, परंतु उन्होंने मेरी एक न सुनी। यहाँ पकड़कर मुझे ले आए और मारने की आज्ञा दे गए। मैं तुमसे प्रार्थना करती हूँ, मुझे एक घड़ी की छुट्टी दे दो। मैं अपने बच्चे के शव को उठा ले आऊँ, उसका दाह संस्कार कर दूँ, तब तुम मुझे मार डालना। मुझे अपने जीवन से कोई मोह नहीं है। हरिश्चंद्र ने अनुमति दे दी और वह बच्चे का शव लाने के लिए चली गई। हरिश्चंद्र शमशान पर इधर उधर टहल रहे थे। उनका मन उसी स्त्री के संबंध में नाना प्रकार के संकल्प विकल्प कर रहा था। एकाएक उनके कान में करुण ध्वनि आई। वे चौकन्ने हो गए। वह एक स्त्री की दुख भरी आवाज थी। उन्होंने ध्यान से सुना, कहा, वह कह रही थी, प्रियतम तुम्हारी ऐसी अवस्था, क्या हमारा रक्षक कोई नहीं है? प्रारब्ध तू बड़ा निष्ठुर है, विद्याधरी तू राक्षसी है, मेरे पतिदेव की हत्या क्यों कर रही है? हरिश्चंद्र ने सब बातें सुनी। उन्होंने निश्चय किया कि ये किसी राजा की पत्नी है, इसके पति का कोई बलिदान कर रहा है। कुछ आगे बढ़कर उन्होंने पूछा, कल्याणी तुम क्यों रो रही हो? स्त्री ने कहा, महाभाग मुझसे क्या पूछ रहे हो, स्वयं कुछ आगे बढ़कर देख लो। हरिश्चंद्र ने जाकर देखा, एक व्यक्ति बरगद के वृक्ष में उल्टा टंगा हुआ है, पैर ऊपर है, नीचे सिर, लंबे लंबे बाल लटक रहे हैं, शरीर में लाल चंदन लिपटा हुआ है, पास ही तीन कुंडों में अग्नि जल रही है। हरिश्चंद्र के पूछने पर उस व्यक्ति ने बतलाया कि मैं काशी नरेश का लड़का हूँ, ये मेरी पत्नी है, हम दोनों एक ही स्थान पर सो रहे थे। कोई राक्षसी ऊपर से आकर हमें हर ले गई। हमें हरे जाने का कष्ट नहीं, मैं ये सोच रहा हूँ कि वह मेरा तो बलिदान करेगी, इसको व्यर्थ ही ले आई और सुनकर तुम क्या करोगे, जल्दी यहाँ से भग जाओ, वह राक्षसी गंगा स्नान करके आती ही होगी। हरिश्चंद्र ने मन ही मन सोचा कि सत्य की रक्षा से भी बढ़कर इसके प्राणों की रक्षा है। मैंने अब तक भी कुछ किया है, केवल बाह्य शरीर से किया है। मेरे सत्य और मेरी सहन शक्ति केवल बाह्य है। यदि मैं अपने प्राणों का दान करके इसके प्राणों की रक्षा कर सकूं तो कितना अच्छा है। वे उस राजकुमार को छुड़ाने के लिए इतने आतुर हो गए कि उन्हें अपना दास भाव भूल ही गए। उन्होंने राजकुमार से कहा, महाराज मैं आपसे एक प्रार्थना करता हूँ, आप स्वीकार कीजिए। राजकुमार, दो प्रकार के मनुष्य संसार में दुर्लभ हैं, एक तो वे जो किसी की प्रार्थना विफल नहीं करते और दूसरे वे जो कभी किसी से प्रार्थना नहीं करते। आप मेरी प्रार्थना अवश्य सफल करेंगे, यही आशा है।
राजकुमार ने लंबी सांस लेकर कहा, महाशय, इस समय मेरे पास कुछ नहीं है, मैं आपकी प्रार्थना कैसे पूरी कर सकता हूँ? हरिश्चंद्र ने कहा, जो आप कर सकते हैं वही मैं कहता हूँ। राजकुमार के स्वीकार कर लेने पर हरिश्चंद्र ने कहा, मैं आपका बंधन खोल देता हूँ और स्वयं आपके स्थान पर बन जाता हूँ। पहले तो राजकुमार ने अस्वीकार कर दिया, परंतु हरिश्चंद्र और उसकी स्त्री के समझाने पर, बुझाने पर उन्होंने स्वीकार कर लिया। हरिश्चंद्र ने उनका बंधन खोल दिया और स्वयं उनके स्थान पर बंध गए। राजकुमार यह सोचता हुआ कि मन की स्थिति बड़ी विचित्र है, एक तो दूसरे की रक्षा के लिए अपना बलिदान कर रहा है और दूसरा अपनी रक्षा के लिए पहले के प्राणों का कुछ महत्व नहीं रखता। वह अपनी स्त्री सहित वहां से चला गया। विद्याधरी आया। राजकुमार के स्थान पर हरिश्चंद्र को देखकर उसे बड़ी प्रसन्नता हुई। उसने कहा, पहले तो मैं एक साधारण राजा होने वाले को ही ले आया आई थी, इसके शरीर में तो चक्रवर्ती सम्राट के लक्षण हैं। उसने हवन प्रारंभ किया। हरिश्चंद्र अपने हाथों अपने मांस का टुकड़ा काट काट कर उसे देने लगे। अब वे अपना सिर काट कर देने ही जा रहे थे कि वहां एक तपस्वी आ गए। विद्याधरी उनको देखते ही वहां से भग गई। उन्होंने पहले तो हरिश्चंद्र को बहुत डांटा, परंतु फिर दया करके उन्हें शरीर में एक ऐसी औषधि लगा दी कि उनका कटा हुआ शरीर जैसा का तैसा हो गया। इधर चांडाल ने पुकारा, घाट छोड़कर कहाँ चले गए? हरिश्चंद्र तपस्वी से अनुमति लेकर घाट पर आ गए और तपस्वी चले गए। शमशान में आने पर हरिश्चंद्र की आंखें लग गई। वे स्वप्न देखने लगे। उन्होंने अपने को चांडाल योनि में देखा। सैकड़ों वर्षों तक मरकर नरक की यंत्रणा भोगते रहे। पशु पक्षी कीट पतंग आदि चौरासी लाख योनियों में भटकते रहे। एक जन्म में राजा हुए तो जुए में सब हार गए। शेव्या को रोते चिल्लाते देखा, रोहित को कष्ट में पड़ते देखा और अंत में उन्होंने देखा कि कुछ यमदूत उन्हें पकड़कर यमपुरी लिए जा रहे हैं। अनादिकाल से संसार में दुख भोगते भोगते भटकते भटकते जो कुछ तुमने अनुभव किया है उसका ये तो यह अंश मात्र है। जाओ, अब तुम जाओ, अभी तुम्हारा लड़का भी मरेगा और अभी तुम और कष्ट पाओगे, परंतु अब तुम्हें सुख भी शीघ्र ही मिलेगा। नारायण नारायण नारायण।